और आज की इन्फॉर्मेशन जो है वो बड़ी ज़बरदस्त है, वो है amrood के बारे में। यहाँ मेरे पास amrood है और इसके amrood के साथ साथ इसके पत्ते भी बहुत फ़ायदेमंद है। अगर शुगर पेशेंट कोई है तो वो 5 से 6 पत्ते amrood के और एक खाने का चम्मच मेथी दाना एक गिलास गर्म पानी में भिगो दे <coughs> और सुबह उसको छान कर अगर निहार मुँह पीना शुरू करें तो कुछ अरसे में आप देखिएगा कि आपकी sugar level जो है ना बहुत ज़बरदस्त कंट्रोल में आ जाती है। वैसे भी amrood अगर आप खाते भी हैं शुगर पेशेंट के लिए इसलिए फ़ायदेमंद है कि इसमें जो फ्रूट शुगर होती है, हर फ्रूट में एक फ्रूट शुगर भी होती है, फ्रूट वाली चीनी जिसको कहते हैं ना, फ्रूट शुगर, तो इसमें बहुत कम होती है, इसमें कैलोरीज भी बहुत कम होती हैं। तो इसको पेट भरने के लिए अगर आप दोपहर के टाइम पर, जैसे कि होता है कि हम सुबह नाश्ता करते हैं, रात का खाना खाते हैं, लेकिन दोपहर में हम कुछ नहीं खा रहे होते, तो अगर आपको भूख लगती है तो आप अगर amrood सिर्फ खा रहे हो तो उससे आप ये बेफिक्र हो जाएं कि आपका sugar level जो है बढ़ेगा नहीं, ठीक है, कंट्रोल में रहेगा। दूसरा ये कि मुस्तकिल अगर रोज़ाना की बुनियाद पर आप 1 या 2 amrood आप रोज़ाना खाते हैं तो आपका निज़ाम hazma बेहतरीन रहता है, ठीक है। और जिन लोगों को कब्ज़ रहती है उन लोगों को चाहिए कि amrood लाजमी इस्तेमाल करें। अच्छा, कच्चा amrood जो है वो कब्ज़ को बनाता है, यानी कि कब्ज़ कर देता है, ठीक है। जिन लोगों को लूज़ मोशन वगैरह होते हैं उनको चाहिए कि कच्चा amrood खाएं, और जिन लोगों को कब्ज़ रहती है उनको चाहिए कि वो पक्का amrood खाएं। तरीक़ाकार खाने का क्या है कि इसको आप छोटे छोटे पीसेस में काट लिया, इस पर आप काला नमक थोड़ा सा छिड़क लें। जिनको blood pressure भी है वो भी थोड़ा छिड़कें, बिल्कुल बारीक थोड़ा सा एक चुटकी छिड़क लें। तो नमक के साथ, जब ये काला नमक के साथ इसका असर जो है हमारी बॉडी पे बहुत अच्छा होता है। और इसके असर को और बढ़ाने के लिए इसके ऊपर जो है आप अगर अदरक का जो पाउडर होता है जिसको सौंठ कहते हैं हम, उसका पाउडर और नमक थोड़ा सा छिड़क कर अगर वो खाते हैं तो वो भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब आ जाते हैं दूसरा इसका फ़ायदा जो आजकल कोरोना वायरस की वजह से बलगम या सीने में जकड़न या बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उसके लिए मैंने आपके सामने एक चीज़ करके रखी हुई है, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। कैमरा ज़रा करीब कर देंगे और आपको दिखाएंगे कि ये किस तरह से, ये देखें amrood को मैंने इस तरह से गोल स्लाइस काट के और उसको दोनों तरफ से जो है जला दिया है तवे पे, ठीक है। ये काला काला साहब को कल बिल्कुल ब्लैक कर दे इसको दोनों तरफ से, ठीक है। और इस amrood के पीस को एक चाय के चम्मच शहद के साथ सुबह निहार मुँह अगर आप लेते हैं और आधे पौन घंटे तक नाश्ता नहीं करें, उसके बाद फिर आप नाश्ता करें। दूसरा तरीक़ाकार कि सुबह के टाइम में प्रॉब्लम होती तो शाम 5 बजे जब आपका मैदा थोड़ा खाली हो उस वक़्त आप ये एक पीस तवे पे जला लें इसको अच्छी तरह से, और इसके साथ एक चाय का चम्मच शहद ले लें, और इसके बाद पानी या कुछ खाना नहीं है आधा पौन घंटे तक, ठीक है। तो आप देखिएगा कि ये आपको आपकी जो बलगम है उसको बिल्कुल साफ़ कर देगा और बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होती है ये। जिन लोगों को खाना हज़म होने का प्रॉब्लम है उनको चाहिए कि पक्का amrood 1 या 2 amrood ले लें और हर खाने के बाद उसको आप इस्तेमाल करें, थोड़ा सा काला नमक छिड़क कर, और अदरक का अगर पाउडर, जैसे सौंठ का पाउडर होता है, वो एक चुटकी छिड़क कर, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, एक एक चुटकी दोनों चीज़ें डाल लें और इसे आप जो है इस्तेमाल करें तो आप देखिएगा कि आपका खाना जो आपने खाया है वो हज़म हो जाएगा। गोश्त ज़्यादा खाने वाले लोग और बाद में पछताने वाले लोग, ऐसे लोग होते हैं जो गोश्त बहुत ज़्यादा खाते हैं, बहुत शौक़ से खाते हैं और फिर बाद में पछताते ये हैं कि उनका मैदा ख़राब हो जाता है फ़ौरन, मैदे में गर्मी हो जाती है, मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं। जब भी आप गोश्त खाएँ बस आप ये सोच लें कि उसके साथ आपने amrood ज़रूर इस्तेमाल करना है, ठीक है। अच्छा, amrood ऐसी चीज़ है कि वैसे अभी तो सीज़न है, आपको मार्केट में मिल जाएगा ये, लेकिन 12 महीने होता है, कहीं ना कहीं आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। अगर कुछ भी नहीं है तो amrood का दरख्त तो होता ही है, उसके पत्ते तोड़ लें 10 से 15 अदद, उसका कहवा बना लें, ठीक है। 1.25 कप पानी में 10-15 अदद जो है पत्ते डालें और उसको बॉयल करें। बॉयल करने के बाद 1 कप कर लें, उस कहवे को खाने के बाद आप इस्तेमाल कर लें तो आपका खाना जो आपने खाया है या जो आपने गोश्त बहुत ज़्यादा हैवी चीज़ खा ली है, तो हैवी खाना खाने के बाद इसका कहवा या amrood 1 से 2 अदद दिन में हो रात में हो। अच्छा, ये amrood ऐसा फ्रूट, बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं जो हम रात को मना करते हैं खाने के लिए, इसलिए कि वो उसमें शुगर की मिकदार ज़्यादा होती है, यानी कि फ्रूट शुगर ज़्यादा होता है। लेकिन amrood जो है वो आप रात में भी ले सकते हैं, दिन में भी ले सकते हैं, दोपहर में भी ले सकते हैं, यानी कि इसका कोई वो नहीं है, मुज़ायका नहीं है कि आप किसी वक्त भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये मैदे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, ये आपके जिगर के लिए यानी कि खून बनाने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, ये आपके जो है सांस का जो सिस्टम होता है, हमारे जो फेफड़ों में वो cough वगैरह बन जाता है या बलगम वगैरह बन जाता है, उसको साफ़ करने में बहुत मददगार साबित होता है। और सबसे बड़ी चीज़ जो है वो है शुगर पेशेंट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है ये। आहिस्ते आहिस्ते आपके sugar level को ये सही करना शुरू कर देता है और थोड़ा सा टाइम लगता है, ये नहीं कि आप एक दिन खाएंगे तो फ़ौरन से हो जाएंगे। मुस्तकिल इसका इस्तेमाल अगर आप रखते हैं तो आप देखिएगा कि आपके sugar level में जो है ना वो बैलेंस होना शुरू हो जाएगा और आपकी जो अद्वियात हैं या जो दवाइयाँ हैं या इंसुलिन है वो भी आपकी जो है कम होने लगेगी। लेकिन जो पत्तों वाला फार्मूला मैंने आपको बताया, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, 10 से 15 पत्ते और इसमें एक खाने का चम्मच जो है मेथी दाना, इसको आप गर्म पानी में भिगो दें और इसको ढक्कन लगा के छोड़ दें। सुबह इसको छान लें, छानने के बाद इसका पानी सिर्फ आपने पीना है, पत्ते भी ज़ाया कर दें और मेथी दाना भी ज़ाया कर दें। अच्छा, अगर आपसे कोई भूल हो गई, आप भूल गए रात को भिगोना, लेकिन आपने रोज़ाना इस्तेमाल करना है, बीच में गैप नहीं दे सकते हैं आप, तो आपने ये करना है कि सुबह इसे आपने तकरीबन एक गिलास पानी में एक खाने का चम्मच मेथी दाना और 10 पत्ते डाले, बॉईल किया आपने इसको थोड़ा 2-4 मिनट बॉईल करने के बाद इसको छान लिया, ठंडा करके पीना है, ठीक है, और निहार मुँह पीना है। निहार मुँह पीने के बाद आधा पौन घंटा कम अज़ कम जो है आपने कुछ और नहीं खाना है, सिर्फ यही पीना है। उसके बाद फिर आपने जो है नाश्ता करना है। तो आप देखिएगा कि आहिस्ते आहिस्ते आपका जो sugar level है वो मुनासिब होना शुरू हो जाएगा, बैलेंस होना शुरू हो जाएगा, और साथ में आपकी जो दवाइयाँ हैं या इंसुलिन है उसके अंदर कमी आना शुरू हो जाएगी। लेकिन प्लीज़ हमेशा की तरह जड़ी बूटियाँ या कोई होम remedy जो है वो आपको फ़ौरन एक दिन में सही नहीं करती है, आहिस्ते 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 जो है ना ये आपको फ़र्क आपके जिस्म के अंदर पैदा करना शुरू करेगा। इंशाल्लाह आपको बहुत ही इसका फ़ायदा होने वाला है। और हमेशा बच्चे हों या बड़े हों, सबको amrood ज़रूर खिलाएं सीज़न के टाइम पर। इंशाल्लाह उनका मैदा, बच्चों को अगर आपने अभी से खिलाया तो इंशाल्लाह उनका मैदा मजबूत रहेगा, जवान या बूढ़े होने के बाद भी मैदा जो है वो ख़राब नहीं होगा, कमज़ोर नहीं पड़ेगा। छोटा सा ब्रेक, फिर वापस आते हैं।